JSO double A Syllabus by Commerce Axis. Hello friends, जैसे कि हमारा सीजीएल का प्री हो चुका है, अब हमको मेंस की तैयारी करनी है। ठीक है, आपकी आंसर शीट भी आ चुकी है, आप लोग चेक करिए और देखिए भैया जिसके अच्छे नंबर बन रहे हैं ना, आप लोग JSO और किसकी डबल ए की तैयारी क्या की हमारे साथ में स्टार्ट कीजिए। हम लोग अपना एक बैच लॉन्च कर रहे हैं जो आप लोगों की बिल्कुल फ्री होगा। ठीक है, मैं आपको J S O and double A O के लिए, JSO के लिए मैं आपको स्टैटिस्टिक्स एंड डबल ए ओ के लिए जितने भी आपको फाइनेंस और उसमें इकोनॉमिक्स आती है वो चीज़ पढ़ाऊंगा। इसके साथ साइड बाय साइड हम लोग अपने English का भी एक बैच लॉन्च करेंगे जो कि हमारी मैम लॉन्च करेंगे। ठीक है, आप लोगों को बहुत सारे बैचेस भी मिलेंगे, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, बट मैं आपको एक चीज़ की गारंटी देता हूँ कि मैं आप लोगों को जो भी कुछ पढ़ाऊँगा वो आपके हंड्रेड परसेंट पेपर में, मतलब आपके पेपर में जो भी कुछ आएगा वो मेरे पढ़ाए हुए में से आएगा। ठीक है, तो आप इस चीज़ को बेफिक्र रहना और पूरा पूरा कोर्स कंप्लीट करेंगे, कोई छोटा मोटा छोड़ के नहीं कि मतलब ये टॉपिक इतना कर लिया टॉपिक, ऐसे नहीं, बिल्कुल डेप्थ में कि कोई भी क्वेश्चन आए आप लोग आराम से कर लोगे। वैसे तो अगर हम देखें तो J S O double A का जो सिलेबस, मतलब एसएससी जो हमसे कहती है, तो एसएससी ये कहता है कि हम ग्रेजुएशन लेवल का लेते हैं, बट हमारा जो सिलेबस है ये ग्रेजुएशन लेवल का है नहीं। ठीक है, ये मतलब कि हमारे जो हम ट्वेल्थ क्लास तक पढ़ते आते हैं ना, ज़्यादातर वही चीज़ें हैं, तो फिर हम लोग को बहुत ज़्यादा कुछ हार्ड नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आप लोग साइंस बैकग्राउंड से हैं, किसी और बैकग्राउंड से हैं, अगर आप लोगों ने चीज़ें नहीं पढ़ी तो आप लोगों को हार्ड लग सकती हैं, बट हम लोग बहुत ज़्यादा ईजी वे में पढ़ेंगे। ठीक है, चलो स्टार्ट करें। तो आज हम लोग क्या करेंगे ना, आज हम लोग इससे अपने सिलेबस को डिस्कस करेंगे कि क्या चीज़ कितने नंबर की आती है और कैसे आती है। तो देखो, सबसे पहले क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड आता है आपका, हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं और टू हंड्रेड नंबर्स के क्या होता है टोटल होता है, तो मतलब एक क्वेश्चन इंटू दो नंबर का होता है इसमें। ठीक है, और जब हम English की बात करते हैं तो इसमें कितना एक नंबर का एक क्वेश्चन होता है, दो सौ क्वेश्चन आते हैं। तो हमारा जो मेन फोकस रहेगा वो किस पर रहेगा, टू थ्री फोर, मतलब कि English, statistics and general studies, जो कि हमारा फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स है। डबल ए ओ के लिए देखो, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने J S O double A की बोथ की अगर कट ऑफ क्लियर करते हो तो आपको दोनों के पेपर देने होते हैं। अगर आप सिर्फ और सिर्फ JSO की कट ऑफ क्लियर करते हो तो आपको किसका स्टैटिस्टिक्स का पेपर देना होता है। बाकी अगर आप मेंस के लिए कट ऑफ क्लियर करते हो तो आपको इन दोनों के पेपर देने होते हैं। ठीक है, हम लोगों ने क्या किया कि कई बार मेंस के पेपर दिए हैं तो हम लोगों को पता है कि क्या चीज़ कैसे करके करनी है। तो मैम आपको English के लैंग्वेज का पढ़ाएंगे, ठीक है, तो वो आपको बताएंगी किस तरीके से आपको English में हाईएस्ट नंबर स्कोर करने हैं, और वो आपको प्रैक्टिस भी करवाती जाएंगी साइड बाय साइड, जो हम लोग भी करेंगे, मतलब अपना थ्योरी भी करेंगे और उसके साथ साथ क्या करेंगे, अपने न्यूमेरिकल जो हमारे क्वेश्चंस होंगे वो भी सॉल्व किया करेंगे। ठीक है, ताकि आपको पता लगता रहे कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या क्वेश्चन इसमें से बन सकते हैं जो हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग अपने स्टैटिस्टिक्स का सिलेबस देख लेते हैं, जो कि हमारा पेपर थ्री कहलाता है JSO के लिए। तो collection and classification of data आता है, तो डाटा हम लोग जानते हैं डाटा होता क्या है। ठीक है, तो अभी इसमें सिर्फ और सिर्फ मैं आपको ये बताऊंगा कि आ, हमारा सिलेबस क्या है, बाकी हम लोग अपनी क्लासेस में पढ़ेंगे। बड़े बड़े टॉपिक्स हैं जैसे primary secondary data, methods of collection of data, ठीक है, तो बहुत सारी चीज़ें होती है जो हम लोग पढ़ेंगे आगे। फिर इसमें क्या है, टेबुलेशन ऑफ डाटा हो गया, graph, charts, frequency distribution, dram, diagrammatic presentation of frequency distribution किस तरीके से करते हैं, ये सब कुछ की थ्योरी होती है, तो ये हमारे थ्योरी वाला चैप्टर्स हैं।
फर्स्ट वाला, ठीक है। फिर हमारा क्या आता है मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी। तो सेंट्रल टेंडेंसी मेन जो होते हैं वो हमारे मीन मीडियन मोड होते हैं। बाकी आपको पार्टीशन वैल्यूज भी दे रखी हैं, क्वार्टाइल डेविएशंस और डेक्साइल्स एंड परसेंटाइल्स, ठीक है। तो ये भी मैं आपको बताऊंगा क्या क्या होता है आप लोग। फिर इसके अंदर हमारा आ गया मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन। तो डिस्पर्शन का मतलब क्या होता है, अगर आप हिंदी में देखो कोई भी चीज़ कितनी फैलती है, तो बेसिकली डिस्पर्शन का मतलब यही है स्टैटिस्टिक्स में भी कि हमारा जो डाटा है वो कितना ज़्यादा फैलता है, ये भी हम पढ़ेंगे इसमें। तो इसमें range, quartile deviations, mean deviation, standard deviation है, मेजर्स ऑफ रिलेटिव डिस्पर्शन, ठीक है। तो इनके डिस्पर्शन जो होते हैं वो हम लोग पढ़ेंगे। फिर क्या आता है हमारा मोमेंट्स, स्क्यूनेस एंड कर्टिसिस, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, थोड़ा हार्ड भी बच्चों को लगता है बट हम लोग इसको ईजी करके पढ़ेंगे। फिर हमारा कोरिलेशन रेग्रेशन आता है, ये ईजी रहता है। मैं आपको यही बताऊंगा किस तरीके से हमको रिलेशन और रैंक मेथड और फिर जो हमारा रिग्रेशन या कोरिलेशन बच्चों को कन्फ्यूजन रहती है तो किस तरीके से हमको दूर करनी है। फिर हमारा क्या आता है प्रोबेबिलिटी थ्योरी। प्रोबेबिलिटी थ्योरी आप लोगों को अगर याद भी होगा, अगर मैथ्स हो गया आपके इसमें इलेवन ट्वेल्थ में, तो हमने इलेवन ट्वेल्थ में प्रोबेबिलिटी पढ़ी हुई है, लगभग ये वैसी ही प्रोबेबिलिटी है, ज़्यादा कुछ इसमें अलग नहीं है, ठीक है। फिर क्या आता है हमारे रैंडम वेरिएबल्स, कि रैंडम वेरिएबल्स में देखो इसमें पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन आ गया, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन आ गया, ठीक है, मोमेंट्स ऑफ रैंडम वेरिएबल्स आ गया, तो ये सब चीज़ें होती हैं, ये सब भी हम लोग पढ़ेंगे। फिर हमारे क्या आता है सैम्पलिंग थ्योरी आता है, ईजी सा टॉपिक है, बस थ्योरी थ्योरी है, इसमें न्यूमेरिकल्स है नहीं, तो हम लोग इसको भी आराम से पढ़ लेंगे सैम्पलिंग थ्योरी को। फिर हमारा आगे क्या आता है स्टैटिस्टिकल इंटरफेरेंस। अब देखो ये चीज़ हमारी थोड़ी हार्ड रहती है, क्या चीज़ कि हमारा जो हमारे चीज़ का टेस्ट हो गया, एफ स्टैटिक टेस्ट हो गया, ठीक है, जेड एंड टी टेस्ट हो गया, तो ये चीज़ें थोड़ी बहुत हार्ड होती हैं बट हम इनको भी कवर करेंगे। एसएससी ने हमारे सिलेबस में दे रखा है तो सर हम लोग कुछ भी नहीं छोड़ेंगे। फिर एनालिसिस ऑफ वेरिएंस है, one way classified data and two way classified data, अच्छा टॉपिक है, पढ़ लेंगे ये भी। फिर टाइम सीरीज एनालिसिस, देखो इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है टाइम सीरीज एनालिसिस की, क्योंकि जब आप स्टैटिस्टिकल ऑफिसर बनते हैं तो आपका मेन काम क्या है कि हमारे इंडिया में जितना भी डाटा आपके पास में आ रहा है उसको क्या करना, क्लासीफाई करना, ठीक है, उसका प्रेजेंटेशन देना। और फिर उसके बाद में हमारा क्या आता है टाइम सीरीज। टाइम सीरीज में देखो क्या आता है, जो हमारे डब्ल्यू पी आई होते हैं, होलसेल प्राइस इंडेक्स, ठीक है, आपने कई बार देखा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स की इतने साल से महंगाई दर बढ़ गई, तो ये सब कुछ हमारे स्टैटिस्टिकल टूल्स होते हैं और यही हमारे किस में आते हैं time series and index number हमारे इन्हीं चीज़ों को क्या करती है, मेंटेन करती है या फिर क्रिएट करती है। तो आप लोग जब स्टैटिस्टिक्स भैया ऑफिसर बन जाएंगे, जब आप लोग इतनी अच्छी पोस्ट पे जाएंगे तो आपको ये सब कुछ करना होगा। तो इसके लिए हमको ये चीज़ पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है। कहीं ऐसा ना हो ना कि आप लोग पढ़ के जाओ, एग्जाम भी क्लियर करके जाओ, फिर वहाँ पे जाके जब आप जाओगे तो फिर आपका जो सीनियर होगा वो जो आपसे बोलेगा कि भैया ये चीज़ करना, तो आप बोलोगे कि सर ये तो मुझे आता ही नहीं है। फिर वो क्या बोलेगा आपसे कि भैया क्या करके आए हो, पढ़ के क्यों नहीं आए। अब आपको कितनी चीज़ें यहाँ पे सिखाई जाएंगी, हालांकि आपकी ट्रेनिंग होगी बट मतलब ट्रेनिंग में भी आपको ऊपर ही ऊपर ही पढ़ाया जाएगा, डेप्थ में जाके कोई नहीं पढ़ाएगा, तो डेप्थ में हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। स्टैटिस्टिक्स समझ में आई, कहाँ से स्टार्ट होगा, क्लासिफिकेशन ऑफ डाटा, और लास्ट में जाके मतलब कि आप ये चीज़ देखो कि हम जो सबसे पहले जो डाटा कलेक्ट करते हैं ग्राउंड लेवल से जाके, वहाँ से जाके आपको cost of living, uses of index numbers, ठीक है, base of shifting of years, ये सब कुछ आपको इसमें करना पड़ेगा।
अब हम लोग आते हैं अपने जनरल स्टडीज़। हालांकि पेपर फोर्थ का ना जनरल स्टडीज़ नहीं होना चाहिए, बट एसएससी है कुछ भी कर सकती है, उसने रख दिया। इसका नाम फाइनेंस एंड अकाउंटिंग या फिर आपका इकोनॉमिक्स रख देती तो मुझे ज़्यादा खुशी होती, बट कोई बात नहीं, चलो जनरल स्टडीज़ रखा है एसएससी ने तो हम लोग जनरल स्टडीज़ के नाम से ही पढ़ेंगे। तो देखो ये दो पार्ट्स में डिवाइड होता है हमारा, हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं, एट्टी मार्क्स का हमारा फाइनेंस एंड अकाउंट्स आता है, दो नंबर का एक क्वेश्चन होता है। इसका मतलब यह है कि चालीस क्वेश्चन जो है आपके वो किस में से आते हैं, अकाउंट्स में से, और बाकी जो आपके साठ जो क्वेश्चन आते हैं वो किस में से आते हैं, इकोनॉमिक्स में से। ठीक है, तो हम लोग ये भी चीज़ कंप्लीट करेंगे अपनी। तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग आती है, देखो फाइनेंस एंड अकाउंट्स में कुछ ज़्यादा टॉपिक्स नहीं है, दो ही चीज़ें आती हैं। एक आती है हमारी फाइनेंशियल अकाउंटिंग जिसमें हमारे गैप हैं, मतलब फाइनेंशियल अकाउंटिंग की बेसिकली अगर हम देखें तो डेफिनेशन ही है, ठीक है, कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग क्यों इंपॉर्टेंट है और ये होता क्यों। डबल ए ओ में देखो आपको अकाउंटिंग ही संभालनी है जाके, ठीक है, तो इसके लिए आपको डबल ए ओ के लिए अकाउंटिंग के कंसेप्ट पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, तो इसके लिए आप लोगों को गैप भी पढ़ना है। फिर उसके बाद में क्या आएगा देखो, फिर उसके अंदर आता है हमारा बेसिक कंसेप्ट ऑफ अकाउंटिंग। अब जब आप पढ़ोगे अकाउंटिंग तो बेसिक कंसेप्ट में क्या है, single and double entry books. तो इसके क्वेश्चन क्या आते हैं single and double entry books का कि, आ, कि इन दोनों में मतलब मोस्ट रिलेवेंट कौन सी है, इसके फीचर्स क्या थे, उसके फीचर्स क्या हैं, तो हम लोग ये भी देखेंगे। बुक्स ऑफ ओरिजिनल एंट्री हम लोग ये भी देखेंगे। बैंक रिकंसिलेशन स्टेट स्टेटमेंट्स होती है, बी आर एस जिसको हम कहते हैं अपने अकाउंटिंग में, तो हम वो भी पढ़ेंगे। ठीक है, जर्नल एंट्रीज देखेंगे, लेजर्स में पोस्टिंग देखेंगे। जर्नल्स में क्या होती है हमारी एंट्री होती है और लेजर्स में क्या होती है, पोस्टिंग होती है। ठीक है, इस चीज़ को याद रखो अभी से ही, तो हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे। फिर ट्रायल बैलेंस क्यों बनाए जाते हैं और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स की जरूरत क्यों होती है। तो कभी कभार ऐसा होता है ना, अकाउंटिंग है भैया, इंसान है, इंसान गलतियों का पुतला है, तो उससे कहीं ना कहीं गलती हो जाती है, तो इसके लिए हमको रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स भी पढ़ने की जरूरत है। फिर manufacturing, trading and P and L accounts हमारे क्या होते हैं, हमको ये पढ़ना है। बैलेंस शीट किस तरीके से हमारी टैली की जाती है, बैलेंस शीट में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं वो वो चीज़ें पढ़ेंगे। ठीक है, कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बीच में डिफरेंस क्या क्या होता है, डेप्रिसिएशन अकाउंटिंग क्या होती है, कितने तरीके की हमारी डेप्रिसिएशन के मेथड्स होते हैं और इसका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कौन सा है। ठीक है, वैल्यूएशन ऑफ इन्वेंट्री, इसका अकाउंटिंग स्टेटमेंट, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या है और हमारे इसके कितने मेथड्स होते हैं। ठीक है, आपने कई बार अगर सुना भी होगा एबीसी मेथड होता है, ठीक है, first in last in, FIFO LIFO, ये सब कुछ होते हैं हमारे। ठीक है, ये सब कुछ हम लोग इसमें देखेंगे अपना। एनपीओ अकाउंट्स क्या होते हैं हमारे, ठीक है, ये भी हम लोग देखेंगे इसमें अपने। Receipts and payments and income and expenditure, ये चीज़ें पढ़ेंगे। तो इतना सा पढ़ेंगे बस, इसमें हमारे पूरे चालीस नंबर क्या होंगे सिक्योर। मतलब कि आप ये समझो कि आपको अगर कुछ भी नहीं आता ना अकाउंटिंग में, बिल्कुल बेसिक से पढ़ना है, तो हम लोग इसमें स्टार्ट करेंगे अपनी क्लास में। और मैं आपसे गारंटी देता हूँ कि आप चालीस में से कम से कम थर्टी फाइव से थर्टी सिक्स नंबर स्कोर करोगे अगर आप हमारे साथ में जुड़े रहते हो एंड तक तो। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ अकाउंटिंग। और देखो इकोनॉमिक्स में क्या है कि अकाउंटिंग और इकोनॉमिक्स मेरे बहुत ही फेवरेट सब्जेक्ट्स रहे हैं हमेशा से ही। ठीक है, जब भी मतलब जब भी मैं स्कूल में था, कॉलेज में था अपने, तो हमेशा मैं हालाँकि टॉप भी करता रहा और मेरे इसमें क्या हमेशा से <laughs> फेवरेट सब्जेक्ट भी मेरा रहा ही है। तो इकोनॉमिक्स में देखो सबसे पहले हमको क्या सी ए जी के हमको ये पढ़ना है, constitution provisions and roles and responsibilities. छोटी सी चीज़ है, पढ़ लेंगे बड़े आराम से, कहीं क्वेश्चन आ गया तो आप लोग कर दोगे। फाइनेंस कमीशन का रोल क्या है और कौन सा आर्टिकल है और ये इंडिपेंडेंट बॉडी है और इसको मतलब किस तरीके से अपने प्रेसिडेंट को रिपोर्ट सौंपता है, प्रेसिडेंट किस तरीके से उसकी रिपोर्ट को फिर पार्लियामेंट में प्रेजेंट करता है, हम वो ये चीज़ पढ़ेंगे। तो ये चीज़ छोटे से टॉपिक्स हैं दोनों सी ए जी और इसके, और इनके रोल्स क्या क्या होते हैं वो चीज़ मेन है, मेन तो इसमें। फिर हम लोग देखेंगे कि basic concept of economics and introduction to micro economics, ठीक है, इकोनॉमिक्स में मेरी स्पेशलाइजेशन है तो हम लोग इसको भी पढ़ेंगे अपने। तो देखो इसमें central problems of an economy, nature of economics, methods of economic study, easy सी चीज़ें हैं, पढ़ लेंगे, कोई टेंशन लेनी नहीं। Theory and theory of demand and supply, तो ये भी हम लोग पढ़ लेंगे अपने। Income elasticity of demand, theory of consumer behaviour, ठीक है, Marshall approach and indifference approach, दोनों को पढ़ेंगे हम लोग, दोनों अलग अलग अप्रोचेस हैं, एक हम कार्डिनल होती है, एक ऑर्डिनल अप्रोच होती है, ठीक है, इनको पढ़ेंगे। Meaning of determinants of supply and law, elasticity of supply, ये सब कुछ पढ़ेंगे आराम से। फिर हमारा क्या होता है theory of production and concept, ठीक है, तो इसमें लॉ ऑफ प्रोडक्शन होगा, इसमें हमारे कुछ ग्राफ्स वगैरह थोड़े ज़्यादा रहेंगे तो हम लोग ये भी पढ़ेंगे आराम से, और लेकिन आपको हार्ड नहीं लगेगा, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ कि कुछ भी चीज़ हार्ड नहीं लगेगी। फिर हमारे क्या आता है फॉर्म्स ऑफ मार्केट, ये मेरा अच्छा, बहुत ही फेवरेट टॉपिक है पर्सनली, कि perfect competition, monopoly competition, monopolistic competition, oligopoly, तो इन सब में क्या है प्राइस डिटर्मिनेशन किस तरीके से होता है, आखिरकार इनके फीचर्स क्या होते हैं और एक मार्केट में क्रिएट क्यों किए गए या किस तरीके से होते हैं। फिर हमारी क्या आती है इंडियन इकोनॉमी आती है, तो इंडियन इकोनॉमी हमारा nature of Indian economy, role of different sectors, role of agriculture, industry, services, ठीक है, ये सब आएगा। National income and of India आएगा, हमारे population, its size, rate of growth, ठीक है, ये सब कुछ आएगा। तो ये सब कुछ पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जब आप लोग कभी भी मतलब इतनी अच्छी पोस्ट पे जाते हो इसके थ्रू, एसएससी के थ्रू, तो आप लोग को पॉलिसी फॉर्मुलेशन करनी है। तो आप लोग पॉलिसी फॉर्मुलेशन कैसे कर सकते हो, जब तक आपको बहुत ज़्यादा डेप्थ नॉलेज नहीं होगी इकोनॉमिक्स की तब तक आप लोग पॉलिसीज़ नहीं बना पाओगे। और फिर उसके बाद हमारी जितनी पॉलिसीज़ बनती हैं वो कहीं ना कहीं हमारी पॉपुलेशन को लेके ही बनती हैं, ठीक है, क्योंकि हमारी इंडिया की पॉपुलेशन इतनी जल्दी जल्दी बढ़ती है और इतने ज़्यादा चेंजेस आते हैं कि हमको उसमें क्या करना होता है, उसमें बहुत ज़्यादा डेप्थ में जाके पढ़ना होता है और वो करना होता है, ठीक है। चलो आगे देखिए अपना टॉपिक नेक्स्ट वाला हमारा क्या कहते हैं, पॉवर्टी एंड अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, इंडिया का एक बहुत अच्छा टॉपिक है। फिर हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, एनर्जी, ट्रांसपोर्टेशन, कम्युनिकेशन, ये सब कुछ पढ़ेंगे। फिर हम लोग क्या देखेंगे, हमारी इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन इंडिया 1991 की पॉलिसी क्या थी, ठीक है, इसकी मैंने क्लासेस बना रखी हैं, आप लोग पीछे तीन क्लासेस हैं उनको जाके अच्छे से पढ़ो, मैं लिंक भी उनको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा जब ये वाला टॉपिक्स पढ़ाऊंगा। तो इसमें मैंने एलपीजी पॉलिसीज़ को अच्छी तरीके से डिस्क्राइब किया और डिसइन्वेस्टमेंट, हालांकि अब डिसइन्वेस्टमेंट हमारा 1991 से बहुत ज़्यादा बदल चुका है, तो मैं आपको एलपीजी पॉलिसी पूरी फिर से एक बार रिवाइज करके पढ़ाऊंगा, इसकी इंपॉर्टेंस और इसकी ज़रूरत क्यों है ये भी पढ़ाऊंगा। मनी एंड बैंकिंग, ये पढ़ाऊंगा मॉनेटरी एंड फिस्कल पॉलिसीज, हमारी मॉनेटरी पॉलिसी किस तरीके से आरबीआई लेके आती है, फिस्कल पॉलिसी हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेके आती है, ठीक है, और दोनों में डिफरेंस क्या होता है और दोनों किस तरीके से हमारी इकोनॉमी को अफेक्ट करते हैं, हम लोग ये चीज़ भी पढ़ेंगे, ठीक है। दोनों के अपने अपने इंडिविजुअल रोल्स हैं, तो हम लोग ये चीज़ भी पढ़ेंगे। फिर हमारा क्या आता है, budget and fiscal deficits of balance of payments पढ़ेंगे। बड़ी अच्छी चीज़ है बैलेंस ऑफ पेमेंट्स, बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा टॉपिक भी लगता है, आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे से लगेगा। और कभी आपको समझ में नहीं आया तो मैं आपको बहुत ज़्यादा ईजी वे में समझा दूँगा। कन्फ्यूजन हो जाती है कि भैया कि हमारा कैपिटल अकाउंट्स कौन से होते हैं, करंट अकाउंट्स कौन से होते हैं इसमें, ठीक है, बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ बीओपी बीओटी में कन्फ्यूजन रहती है, तो ये सब भी हम लोग अपना क्या करेंगे, क्लियर करते हुए चलेंगे। फिर हमारा आता है F R B M, fiscal responsibility and budget management act 2003 में आया। तो ये क्या कहता है हमारा, ये कहता है कि भैया हमारी जितनी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जब भी बजट लेके आती है ना, तो वो एफ आर बी एम के अंडर में ही लेके आती है, ठीक है। उसके अंदर मतलब कुछ प्रोविजंस बनाए गए हैं कि ये हमारे एफ आर बी एम के प्रोविजंस हैं और इसके हटके आप क्या कर सकते हो, इससे आप हटके अपने वो नहीं बना सकते हो। आप मतलब बजट में ये चीज़ आपको लेके आनी है, तो ये सब कुछ हमारे इसमें डिफाइन किए गए। जब हम लोग पढ़ेंगे तो फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको आराम से डेप्थ में जाके जाते हैं। चलो आगे चले अपने, तो आगे क्या चलेंगे। अब हमारा commerce Axis का ये लो, हमने सिलेबस अपनी क्लास खत्म की। हम देखो commerce Axis आप लोगों के लिए सब कुछ लेके आएंगे, ठीक है। अगर आप हम लोग के साथ में अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं वीडियोस में तो हम लोग पूरा पूरा बैच करेंगे। हम लोग इसके अंदर क्या करेंगे, क्वेश्चन बैंक भी आप लोग को प्रोवाइड करवाएंगे, जिसमें हमारा फिफ्टीन हंड्रेड टू लगभग टू थाउजेंड के बीच में क्वेश्चन होंगे। आ, इसमें हम लोग अपने English के और हमारे JSO एंड अकाउंटिंग मतलब डबल ए ओ के अकाउंटिंग एंड इकोनॉमिक्स से क्वेश्चंस को इंक्लूड करेंगे, ठीक है। तो आप लोग टेंशन नहीं लेना, पूरी पूरी तैयारी होगी, मतलब क्लासेस भी चलेंगी आप लोगों के लिए, प्रैक्टिस में मैं क्वेश्चंस भी करवाऊंगा डेली के डेली लगभग, या फिर हम लोग अपना क्या क्या करेंगे, टेस्ट रख लिया करेंगे, तो टेस्ट भी करेंगे, क्लासेस भी करेंगे और पूरा आपको एक क्वेश्चन बैंक भी प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है। तो और आप लोग देखो, अगर हमारी इस वाली वीडियो के साथ में जुड़े हैं और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, दूसरे बच्चे जो भी कोई आपका फ्रेंड्स है वो इस चीज़ की अगर तैयारी कर रहा है, किसकी J S O double A O की या फिर English मतलब मेंस देने जा रहा है, तो उसको प्लीज़ हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, उसके साथ में उसको बताइए किस तरीके से हम लोग commerce Axis आप लोग को फ्री में एक बैच दे रहे हैं, ठीक है। और आप लोग को हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नए हैं पहली बार जुड़ रहे हैं, और अब हमारी English वाली मैम भी आप लोगों के सामने जुड़ेंगे, ठीक है, थोड़े टाइम के बाद में, तो आप लोग उस वाली वीडियो को भी देखना और उसमें आपको बताएंगे किस तरीके से हम लोग English में स्कोर कर सकते हैं। उनका सिलेबस देखो और सिलेबस के बाद में हमारी वीडियोस के साथ में जुड़ के हम लोग कल से अपनी क्लासेस को क्या करेंगे, स्टार्ट कर देंगे। आप लोग कल से हमारी वीडियोस को देखना स्टार्ट कर दीजिए। अपनी देखो तैयारी अभी से करोगे ना तब लास्ट तक पहुँच पाओगे, कहीं अगर तैयारी अभी से नहीं करी तो लास्ट तक पहुँचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। चलो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.